किशनगंज के स्कूल में एक प्रश्न आया कश्मीर को कश्मीरी के कहने को लेकर। उसके बाद स्टूडेंट और वहाँ से जो चीज़ें वायरल हुई और फिर अभी कह सकते हैं कि भारत की राजनीति की एक गर्मा गर्मी वाली विषय बन चुकी है और इस पर बिहार सरकार घिरते हुए नजर आ रही है। हमारे साथ हैं बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता Guru Prakash जी। गुरु गुरु जी, जिस प्रकार से ये सवाल आया है इसको लेकर इसे कैसे देखते हैं बिहार सरकार की मंशा को लेकर, जबकि आपकी पार्टी और ये देश पूरा जानता है कि कश्मीर एक राज्य है, जबकि वो कहीं ना कहीं एक कंट्री से इंगित कर रही थी।
नहीं देखिए, निश्चित रूप से अभी जो बिहार में, बिहार के शिक्षा विभाग ने जिस किसी भी कर्मचारी ने ये दुस्साहस किया है, हम आपके माध्यम से आग्रह करना चाहेंगे कि एक उच्च स्तरीय जांच कमेटी अविलंब गठित हो, त्वरित कार्रवाई की जाए और सख्त से सख्त कार्रवाई करके एक नज़ीर पेश किया जाए। आपके माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ कि ये जो स्वघोषित कभी जयप्रकाश जी के शिष्य बन जाते हैं, कभी लोहिया जी के शिष्य बन जाते हैं। लोहिया जी की पुस्तक है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया कुछ चुने हुए भाषण एवं लेख। अब लोहिया जी ने लिखा है कश्मीर हिंदुस्तान का अंग, ये लेख है उनका। इस लेख में उन्होंने लिखा है कि कश्मीर भारत का अभिन्न अंग था, अभिन्न अंग है और आगे भी अभिन्न अंग रहेगा। तो जो लोहिया जी के स्वघोषित चेले हैं, जयप्रकाश जी के स्वघोषित चेले हैं, जो उनके विरासत पे राजनीति तो करते हैं लेकिन उनको पढ़ने का और अध्ययन का काम नहीं करते हैं। सातवीं कक्षा के छात्रों के मन में ये कौन सा विष आप लोग घोलने का काम कर रहे हैं कश्मीर के विषय में? भारत के लोगों को भारतीय, इंडिया के लोगों को इंडियंस, चाइना के लोगों को चाइनीज, कश्मीर भारत का अभिन्न हिस्सा था, है और रहेगा। आपके चाहने से कुछ थोड़ी तय होगा। और आप लोग जो घोर मट्ठा कर रहे हैं, आर्टिकल 370 का आपने विरोध किया। आर्टिकल 370 को जब एब्रोगेट किया गया, धारा 370 को हटाया गया संविधान से, तो आपने विरोध किया। जम्मू कश्मीर में महिलाओं को अधिकार प्राप्त नहीं था, जम्मू कश्मीर में दलित, जम्मू कश्मीर के आदिवासी, जम्मू कश्मीर का पिछड़ा वर्ग जिसके आप हितैषी बनते हैं, आपने उसका विरोध किया कि नहीं नहीं एब्रोगेशन मत करिए आप। क्यों? क्योंकि एक परिवार का शासन बना रहे, एक परिवार की सत्ता बनी रहे। अभी मैं अखबार देख रहा था, दो हफ्ते पहले की रिपोर्ट है कि आठवीं कक्षा के एक लाख सैंतीस हजार छात्र, एक लाख सैंतीस हजार छात्र नवी में एडमिशन नहीं ले पाए।
शिक्षा व्यवस्था में यहाँ काम करने की आवश्यकता है। आठवीं का बच्चा नौवीं में नहीं पहुंच रहा है और सातवीं के बच्चा के मन में ऐसे सवाल के माध्यम से जहर खोलने का काम कर रहे हैं। एक आमूल चूल बुनियादी परिवर्तन की आवश्यकता है। दो महीने हुए हैं, महागठबंधन को दो महीने से कम का समय हुआ है, लेकिन दो विकेट गिर गया इनका। बहुत जल्दी जो इनका व्यवहार चल रहा है, मुझे नहीं लगता कि बहुत लंबे समय तक इस प्रकार से आप चलने वाले हैं।
अच्छा, तो अब इस पर बीजेपी का स्टैंड क्या होगा बिहार में? आप विपक्ष में हैं।
अरे हम विरोध करेंगे भाई, हमारा स्टैंड क्या हुआ स्पष्ट है। भारतीय जनसंघ के संस्थापक श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी ने अपना सर्वस्व बलिदान किया, सर्वोच्च बलिदान किया ताकि कश्मीर भारत का अभिन्न अंग रहे। तो हमारा स्टैंड तो स्पष्ट है ना। अगर कोई व्यक्ति, और ये शुद्ध रूप से मुझे तो लगता है कि अब तक सरकार को उच्च स्तरीय कमेटी गठित करनी चाहिए तो जो आपने नहीं की है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि इनकी मंशा कहीं ना कहीं तुष्टीकरण की है, इनकी मंशा कहीं ना कहीं ऐसे रेडिकल फोर्सेस को कुशन देने की है, जानबूझ करके। किशनगंज का मामला है, अरे तुष्टीकरण की राजनीति करेंगे, घोर जातिवादी लोग हैं आप लोग, आप लोग एकता और अखंडता पे बात करेंगे। मुझे लगता है कि आपको अपना स्टैंड तुरंत स्पष्ट करना चाहिए, निंदा प्रकट करने से होगा, अविलंब कार्रवाई करिए और नजीर पेश करनी है, वरना पूरे स्टेट में हम लोग आंदोलन करेंगे इस विषय पे।
अभी एक जो आज चुनाव हुआ है कांग्रेस का, कांग्रेस के नए अध्यक्ष के मल्लिकार्जुन खड़गे जी का, इसको लेकर कैसे देखती है बीजेपी?
ये देखिए, हम स्वागत करते हैं, हम स्वागत करते हैं कि इस प्रकार चुनाव के माध्यम से खड़गे जी आए हैं और अभी आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने भी ट्वीट करके उनका स्वागत किया है। लेकिन कांग्रेस की जो कार्यशैली है, इस पे कांग्रेस के ही लोगों ने प्रश्न चिन्ह खड़ा किया है। अब घर में क्या चल रहा है, परिवार में क्या चल रहा है, ये परिवार के सदस्य बेहतर जानते हैं। मनीष तिवारी जी का बयान आया था कि भाई कांग्रेस में और भारत में ज़मीन आसमान का अंतर है। दिग्विजय सिंह जी का बयान आया था कि जो भी कांग्रेस अध्यक्ष बनेगा वो गांधी परिवार को रिपोर्ट करेगा। तो इस प्रकार का जो बयान आता है तो कहीं ना कहीं हमें दुख भी होता है कि देश की ग्रैंड ओल्ड पार्टी आप अपने आप को बताते हैं और ग्रैंड ओल्ड पार्टी बताने के बाद एक ऐसा मुखौटा खड़ा करने का प्रयास करते हैं, मुझे लगता है कि बहुत पीड़ादायक है। आपको सशक्त अध्यक्ष चुनना चाहिए, लेकिन इस प्रकार से जवाबदेही भी तय करनी चाहिए, इतना आपको लेग रूम देना चाहिए ताकि वो भी व्यक्ति अथॉरिटी के साथ एक्शन ले। लेकिन कुल मिलाकर के जो कांग्रेस परिवार की, कांग्रेस पार्टी की गाड़ी है वो गांधी परिवार पे और दस जनपद पे रुक जाती है। ये दुखद है और दुर्भाग्यपूर्ण है।
अभी अभी सवाल यही उठ रहा था कि क्या फिर से मतलब सोनिया गांधी ही लीड करेंगे, मतलब गांधी परिवार ही कांग्रेस को लीड करेंगे, ऐसे तो आरोप लगेंगे, मगर एक जो शशि थरूर कम वोट लाए उसको लेकर क्या कहेंगे? शुरू से ही तय था कि मल्लिकार्जुन खड़गे बनेंगे, मगर एक खड़ा कर दिया।
देखिए, अगर आप प्रस्तावकों की सूची देखें, जो प्रपोजर्स हैं उनकी सूची देखें, तो तभी तय हो गया था कि परिवार का उम्मीदवार कौन है और पार्टी का उम्मीदवार कौन है। तय हो गया था कि भी परिवार पार्टी एक ही व्यक्ति पे निवेश कर रही है। तो मुझे लगता है कि आपने चलिए एक एक्सरसाइज किया है, पीआर एक्सरसाइज के रूप में आपने चुनाव को किया है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर जब तक आप उनको सशक्त नहीं करेंगे, अथॉरिटी नहीं देंगे, तब तक कोई भला नहीं होने वाला है।
एक सवाल और उठ रहा है कि वो अस्सी साल के हैं।
अब देखिए, इस पे अब हम क्या टिप्पणी करें। अब राहुल जी को चिर युवा घोषित कर दिया है आप, तो चिर युवा है। पहले उनको युवा घोषित किया, फेल हो गए, फिर उनको पेट लवर घोषित किया, फेल हो गए, अब ट्रांसफॉर्मर घोषित कर रहे हैं। वो पूरी यात्रा जारी है जगह जगह, लेकिन गुजरात नहीं जाएंगे, हिमाचल नहीं जाएंगे। अब गुजरात और हिमाचल में चुनाव हारेंगे तो किसी ना किसी के सिर पे तो ठीकरा फोड़ना होगा ना, वो सिर भी तो ढूंढना है। तो मुझे लगता है कि खड़गे जी बेचारे इस रूप से कहीं उनके उपयोग में ना आए, इसीलिए मुझे लगता है कि आपको आत्मंथन करना चाहिए और कुछ ठोस कदम उठाना चाहिए पार्टी के पुनरुद्धार के लिए।
चलिए, ये बात कर रहे थे हम बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता Guru Prakash जी से। और भी तमाम सवाल और भी बिहार से जुड़ी हुई राजनीति और देश से जुड़ी हुई राजनीतिक खबरों के साथ हम आते रहेंगे। मेरा नाम हुआ रविकांत, कैमरे के पीछे अभय हैं। धन्यवाद।